हलो दोस्तों कैसे हैं उम्मीद करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे आज मैं आपको बताने वाला हूँ टूबे कनेक्शन तो उम्मीद करता हूँ आप लोग को अच्छा लगेगा वीडियो में बने रहें तो हमारे पास जो टूल है यह कटर है वायर कटर यह हमारे पास टेस्टर है इसके पास उसके बाद हमारे पास यह सुच है टूबे सुच है यह देख सकते हैं यह दो सुच है हमारे पास यह देख सकते हैं अग्धिंग के बारे मुद्धाओ इसको कुए और कट कर लें हैं तर्मिनल के बारे मुद्धा रहेता है इस तो बेनें दोशी तील होता है ये जिसमें एक बलब होती है करता इस तरह एक बलब रखेंगे बलब होगा और इससे हम बन करेंगे या इससे बन करेंगे या इससे चालू करेंगे तो इससे भी बन होगा और इससे भी बंद होगा इससे भी चैलू होगा है एक हमारे पास ये बलफ है तेरा वाड़ का और हमारे पास ये होल्डर है जो होल्डर होता है ये देखिये मैं इसको कैफ लगा लेता हूँ और यह जो socket देख रहे हैं यह सुच देख रहे हैं जो यह गल्फ में ज्यादा यूज़ होता है यह टूबे का जो गल्फ में ज्यादा यूज़ होता है यह standar में कहलाता है यह और यह इसका frame है इसका फ्रेम है सुच का यह देख सकते हैं तो किस तरह लगता यह भी मैं आपको देखा देता हूं तो यह मैं आपको कंप्लेट करके देखाता हूं यह कवर के बारे में बाद मैं आपको बताऊंगा किस तरह लगाया जाता है वीडियो क्लाश्ट में तो पहले मैं यह सारा व एक रेड़ वायर है जो यह कॉमन में लगेगी यह दो वायर है जो एल वन एल टू में लगेगी है ठीक है तो वीडियो में बने रहे है तो फटा फटा में कनेक्शन कर लेते हैं कि यह देख सकते हैं इस तरह इसको कुछ करने से फिर केबल डालने पड़ता है यह देखिए है यह हमारा सेट हो गया देखिए फिर दूसरा जो है इस तरफ लगा लेना है यह जो देख रहे हैं आप यह लूपिंग के लिए दिया गया है दूसरा भी लगा लेते हैं यह हमारा लग गया पिर दूसरे तरफ हम छिल लेते हैं इसको केबल आपको ज्यादा छिल के रखना है यह हमारा देखिए यह टर्मिनल है मैं इसमें लगा लेता हूँ चेह नीचे लगा यह उपर लगा दोनों एक ही है यह दोस्तों हमारा लग चुका है वाइर लाइन वन लाइन टू में यह देख सकते हैं अब हमें लगाना है कॉमन में लगाना है यह मैंने छिल लिया यह देख सकते हैं रेड़ वाली जो है इसमें लगा लेना है यह मैंने लगा लिया देख सकते हैं थोड़ा और छिल लेते हैं यह पूस करके डालना परता है मतलब दबा करके यह देखिए हमारा के बल्लक चुका है कॉमन अब यह देखिए लाइट का है तो यह तो हमारा न्यूटल रहेगा डायरेक्ट और यह जो है कॉमन यह यह रेट में लग जाएगी ठीक है तो इसे भी छिल लेते हैं कि मैंने लगा लिए ठीक है एक दे सकते हैं देख सकते हैं यह देख सकते हैं कि यह जो है न्यूटल डायरेक्ट लगेगी और यह जो है हमें से भी बिरेकर में लगाएंगे ठीक है तो यह देख सकते हैं कनेक्शन अब भी कर सकते हैं जिली कनेक्शन देखिए यह देखिए हमारे पास बिरेकर है 32 MPR का जो यह common जो है इसमें लगाना है और न्यूटल तो मालूम आपको डायरेक्ट लगेगा यह देख सकते हैं कनेक्शन देखिए मैं फटाफट कर लेता हूँ, पहले लगा लेता हूँ, नीटल लगा लेता हूँ, सबसे पहले आपको नीटल लगाना है, नीटल हमने लगा लिया, उसके बाद मैं कमन को लगा लेता हूँ, फिस ये ब्रेकर में ये लखिया, ये देखिया हमारा लग गया, ये देख सकते हैं, उसके बाद बलफ लगा लेता हूँ, एक बार वीडियो रुख करके देख सकते हैं आप लोग, ये देखिया, फिर मैं ब्रेकर उन करता हूँ, ये देखिया, इस तरफ से उन करता हूँ, ये देखिया, इस तरफ से उन करता हूँ, ये देखिया, फिर इस तरफ से उन करता हूँ, ये देखिया, फिर इस तरफ से उन करता हूँ, ये देखिया, फिर इस तरफ से उन करता हूँ, ये देखिया, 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 तो इस तरह जो होता है टूबे की कनेक्शन देख सकते इसका है मैं पल्टी करके देखाता हूँ यह देख सकते हैं तो गल्फे में ज्यादा तर यह सुच चलता है स्टेंडर तो दोस्तो आगे मैं आपको और बताने वाला हूँ किसका कभर किस तरह लगता है तो मैं आपको कभर लगा के देखाता हूँ इसका तीन पार्ट होता है मैं अभी बेरेकर बन कर लेता हूँ यह देखिए यह जो गिरिब बना हुआ है यह इसमें लगता है यह देखिए जब बैड़ यागा तो इस तरह आवा जाएगा और यह गिरिब देख रहे है इस तरह लगाना है यह देखिए प्रेल में लगा लिया हूँ दूसरा भी लगा लेता हूँ यह देखिए हमारा तयार हो गया यह देख सकते हैं दोस्तों अब मैं इसको ओन करता हूँ यह देखिए ओन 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 ओफ यह देखिए ओन ओन ओफ तो यह जो यूज होता है ज्यादा तर सिलम में होता यूज ठीक है मान ले जह हम गरोंड प्लोर पे हैं अफस्ट प्लोर से बन करना है यह फस्ट प्लोर से चालू करना है सिलियों की बलफ तो यही ज्यादा तर यूज होता है तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर जो हमारा वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें झालू झालू झालू